Hello students, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS. My name is Rohit Midda. Students, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं the general awareness for the DRDO MTS. DRDO MTS 2020 को लेके ये हमारा सेवनटीन्थ लेक्चर है जनरल अवेयरनेस का, हमारा सेवनटीन्थ लेक्चर है जनरल अवेयरनेस का। 16 लेक्चर हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अगर 16 क्लासेस में अगर आपको कोई भी डाउट है, अगर आपको किसी भी तरह की कोई भी कंफ्यूजिंग है, कंफ्यूजन है, तो आप पूछ सकते हो मुझसे चैट बॉक्स में। हेलो राज, चलिए तो DRDO MTS का आज का हमारा seventeenth lecture general awareness current affairs को लेके कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आज हम डिस्कस करेंगे। तो फटाफट आपको आंसर करते जाना है, क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन के सामने आने वाले हैं, तो आपको करने हैं फटाफट आंसर, फटाफट आंसर करना है, टाइम नहीं लगाना है। चलिए बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं। आ रहा है आपके सामने स्क्रीन पे क्वेश्चन, तो ये रहा आपके सामने पहला क्वेश्चन, जल्दी से बता दो, भारत के नए इलेक्शन कमिश्नर कौन बने हैं? नया इलेक्शन कमिश्नर किसे नियुक्त किया गया है? ठीक है, ये आपको बताना है जल्दी से, हिंदी में क्वेश्चंस नहीं है, मैं ट्रांसलेट करके आपको बता रहा हूं कि भारत के नए इलेक्शन कमिश्नर कौन बने हैं। क्या सुनील अरोड़ा जी हैं, क्या अशोक लवासा है, क्या राजीव कुमार है, या फिर अमिताभ कांत है? जल्दी से आंसर करते जाओ। Sania Ahmed, time out time in हो गया है, आप आंसर करिए जल्दी से, करिए गाइस, जल्दी से जल्दी आंसर कर दो फटाफट, टाइम नहीं लगाना है, फटाफट आंसर करते जाओ। भारत के नए इलेक्शन कमिश्नर कौन बने हैं? देखिए इलेक्शन कमिश्नर की अगर मैं बात करूं, इलेक्शन कमिश्नर वर्क करता है under the election commission of India, under the election commission of India, election commission of India. अब इलेक्शन कमीशन की अगर मैं बात करूं, ठीक है, इलेक्शन कमीशन की अगर मैं बात करूं, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ये वो बॉडी है जो भारत में हर तरह के चुनाव को कंडक्ट करवाने का काम करती है। इंडिया में हर तरह के इलेक्शंस को कंडक्ट करवाने का काम करती है ये body, that is election commission of India. ठीक है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कब बना था? ये बना था 25 जनवरी 1950 को, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी 1950 को बना था इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। ठीक है, जिसका काम है भारत में हर तरह के चुनाव को कंडक्ट करवाना। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया किस आर्टिकल के अंदर काम करता है? That works under the article 324, article 324 के अंदर इसकी सारी फंक्शनिंग होती है। इस इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंदर एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है और दो इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दो इलेक्शन कमिश्नर।
उन्हीं दो इलेक्शन कमिश्नर में से एक इलेक्शन कमिश्नर अभी नियुक्त किया गया है, तो किसको इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट किया गया है, ये हमारा क्वेश्चन था। और इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर है वो है राजीव कुमार। भारत के पूर्व फाइनेंस सेक्रेटरी रह चुके राजीव को अभी अपॉइंट कर दिया गया है नया इलेक्शन कमिश्नर, ठीक है, नया इलेक्शन कमिश्नर। अब यहां पे मैं बात करूं जो भारत के चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, मैंने बताया एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है, दो इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है इनका नाम है सुनील अरोड़ा, ठीक है, इनका नाम है सुनील अरोड़ा। और दो इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, ठीक है, दो इलेक्शन कमिश्नर। एक तो अभी अपॉइंट हुए राजीव कुमार बताया गया, एक अभी राजीव कुमार के बारे में मैंने बताया अपॉइंट हुए हैं। इनके अलावा दूसरे कौन है, उनका नाम है सुशील चंद्र, ठीक है, दूसरे का नाम है सुशील चंद्र जो अभी काम कर रहे हैं, सुशील चंद्र। एंड अभी राजीव कुमार बने हैं, राजीव कुमार जी ने किसको रिप्लेस किया है, मतलब कोई गया होगा उसकी जगह पे राजीव कुमार जी आए हैं, ठीक है, जिसको हम एक्स बोल देते हैं, फॉर्मर बोल देते हैं। तो राजीव कुमार जी ने रिप्लेस किया है अशोक लवासा को, अशोक लवासा, ठीक है, अशोक लवासा जो कि इलेक्शन कमीशन की अपनी पोस्ट से रिजाइन करके चले गए हैं, कहां पे, मनीला फिलीपींस। मनीला फिलीपींस क्या करने गए हैं, वो घूमने नहीं गए हैं, उनको नियुक्त किया गया है एशियन डेवलपमेंट बैंक का वाइस प्रेसिडेंट, ठीक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक एशियाई देशों का बैंक, तो 1966 में बना था जो मनीला फिलीपींस के अंदर उसका हेडक्वार्टर है, उसके नए वाइस प्रेसिडेंट बने हैं अशोक लवासा जी, भारतीय। तो I think आपको क्लियर हो गया होगा, अगर कोई भी डाउट है चैट बॉक्स में पूछिए। जी हाँ संदीप जी, वीडियो की आपको सारी क्लासेस मिल जाएंगी, प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसके अंदर 16 के 16 लेक्चर अवेलेबल है। गुड आफ्टरनून एवरीवन, जय हिंद मनोज जी। अमन शाह पूछ रहे हैं सर मंथली करंट अफेयर्स भी करवा दीजिए। Aman Shah ji weekly current affairs की क्लास आती है, मंथली भी करेंगे, वीकली करंट अफेयर्स की क्लास आती है, ठीक है, इसी चैनल पे अपलोड होती है, आप देख सकते हो, मिल जाएगी आपको, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूंगा बाद में, वीकली क्लासेस आती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो ये रहा अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, इनमें से कौन सा देश ऑर्गेनिक फार्मर्स की गिनती में सबसे टॉप पे है? ठीक है, ऑर्गेनिक फार्मर्स, इनमें से कौन सा देश ऑर्गेनिक फार्मर्स के नंबर्स में नंबर वन पे है? भारत है, ऑस्ट्रेलिया है, फ्रांस है या अमेरिका है? ठीक है, इनमें से कौन सा देश ऑर्गेनिक फार्मर्स के नंबर पे? ठीक है, कौन सा दिन मिलेगा सर करंट अफेयर्स क्लासेस होगा? लक्ष्मीकांत सोलंके जी, एक्चुअल में जो अपॉइंट बेसिकली करंट अफेयर्स को तीन पार्ट में, तीन कैटेगरीज में बांटा हुआ है, ठीक है। एक कैटेगरी होती है मिसलेनियस जीके, एक होता है economic GK and third is current GK, ठीक है, है तीनों ही करंट अफेयर्स का हिस्सा, ठीक है। जो वाली क्लास है वो मंडे को होती है, ठीक है, और जो करंट जीके वाली क्लास है वो संडे को होती है, और जो मिसलेनियस जीके वाली क्लास है वो थर्सडे को होती है, ठीक है। ये तीनों क्लासेस होती हैं, तीनों का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा इस क्लास के बाद, ठीक है। और डीआरडीओ के अंदर हम अलग से भी करंट अफेयर्स को एमसीक्यूज की फॉर्म में पढ़ते हैं। ये तीनों क्लासेस जो पहले मैं वो फॉर्म में होती हैं, ठीक है, उसमें एमसीक्यूज नहीं होते। चलिए, कौन सा देश दुनिया में नंबर वन रहा ऑर्गेनिक फार्मर्स की गिनती में, ऑर्गेनिक फार्मर्स की गिनती में, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैं अगर बात करना चाहूँ तो ये जो देश है, मतलब किस देश में ऑर्गेनिक फार्मर सबसे ज्यादा है, किस देश में सबसे ज्यादा लोग, अ, फ-, किसान जैविक खेती करते हैं, ठीक है, भारत। भारत नंबर वन पे है in terms of, in terms of organic farmers. But in the case of land, कि किस देश के अंदर सबसे ज्यादा लैंड पे ऑर्गेनिक फार्मर, फार्मिंग होती है, उस केस में भारत का रैंक है नाइन्थ। क्लियर, उस केस में भारत का रैंक है नौवां, भारत नाइन्थ पोजीशन पे है कि किस कंट्री के अंदर एरिया वाइज सबसे ज्यादा एरिया में ऑर्गेनिक फार्मिंग, जैविक खेती की जाती है, उसमें कौन सी कंट्री है, आ, मतलब कौन सा भारत का रैंक है, नाइन्थ पोजीशन है। एंड अब most of the important question, अब most of the important question इसको नोट कर लेना, that is very important. Sikkim is the first organic state of India, Sikkim is the first organic state of India. Sikkim Bharat का पहला ऑर्गेनिक स्टेट है। क्लियर, सिक्किम भारत का पहला ऑर्गेनिक स्टेट है। इस बात को क्लियर कर लेना, बसा लेना अपने अंदर, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या होता है, आजकल हम, आ, किसान जब खेती करता है तो फास्ट प्रोडक्शन के लिए, बेटर प्रोडक्शन के लिए वो क्या करता है, केमिकल्स एंड पेस्टिसाइड्स का यूज करता है। These chemicals and pesticides are very harmful as well, uh, for humans but as well as for land also. ठीक है, ये जो केमिकल्स एंड पेस्टिसाइड्स होते हैं इनका ह्यूमन को तो लॉस होता ही होता है, पॉइजन होता है ये, बट ये लैंड को भी करते हैं, लैंड की फर्टिलिटी खत्म हो जाती है। वो भूमि जिसपे आज केमिकल्स एंड पेस्टिसाइड्स का यूज करके हम ऑर्गेनिक, अ, हम, अ, फार्मिंग करें केमिकल्स के साथ, वो कुछ सालों के अंदर बंजर हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, अगर हमने उसको अभी ऑर्गेनिक में शुरू-, स्टार्ट करना नहीं किया, मतलब अगर हमने उस पर केमिकल्स एंड पेस्टिसाइड्स का यूज बंद नहीं किया तो, ठीक है, पॉइजन। इसीलिए आज लाइफ स्पैन इतना कम हो, पॉइजन खा रहे हैं। चलिए, तो डीआरडीओ की क्लासेस कब होती है, अमन शाह पूछ रहे हैं। डीआरडीओ की क्लास होती है Monday and Friday, Monday and Friday general awareness की क्लास मंडे एंड फ्राइडे को। चलिए, क्लियर हुआ ऑर्गेनिक फार्मर्स। आगे बढ़ते हैं, फार्मर्स के बारे में एक और चीज बता देता हूं, again a very important, uh, important news here.
बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। देखिए हमारी जो इंडियन गवर्नमेंट है ये चाहती है फार्मर्स की इनकम को डबल करना, कि किसान, भारत का किसान आज जितना कमाता है वो उससे डबल कमाए, ठीक है। फार्मर की इनकम को डबल करना, जितना फार्मर कमाता है वो उससे डबल कमाए। तो इस चीज के लिए भारत सरकार ने एक कमेटी बनाई हुई है। उस कमेटी का नाम क्या है? उस कमेटी का नाम है अशोक दलवाई कमेटी। अशोक दलवाई कमेटी। ये अशोक दलवाई कमेटी क्या करती है? अशोक दलवाई कमेटी कहती है कि किसानों की इनकम को डबल किया जाएगा, बट भारत सरकार ने इसके लिए टारगेट क्या रखा है कि किस साल तक, ठीक है, किस ईयर तक जो हमारे पास फार्मर्स की इनकम को है हमें डबल करना है, दैट इज 2022, 2022 तक। 2022 तक किसानों की इनकम को, किसानों की आय को दुगना करने के लिए यहां पर सरकार ने एक कमेटी बनाई हुई है, अशोक दलवाई कमेटी 2022 तक। चलिए, कोई डाउट? किसी को कोई भी डाउट क्लियर हो गया? किसी को कोई भी डाउट? की वॉइस रुक रुक के आ रही है, बाकी भी किसी को आ रही है या सिर्फ इन्हीं को दिक्कत आ रही है? रोहित जी को बता दो अगर बाकियों को भी दिक्कत आ रही है तब तो हम चेक करेंगे। क्या सबको वॉइस क्लियर है, ऑडिबल है? कुछ दिक्कत आ रही है किसी को? बता दो यार जल्दी से। चले बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, इनमें से कौन सा पहला राज्य बना जिसने कि नेशनल, जिसने अनाउंस किया कि वो अपने राज्य के अंदर सरकारी नौकरियां जो देगा वो नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी के स्कोर के बेसिस के ऊपर देगा। देखिए 2019-20 का जब बजट आया था, मतलब इस साल का बजट नहीं, जब पिछले साल का बजट आया था, तब भारत सरकार ने अनाउंस किया था कि हम अपने राज्य के, हम अपनी कंट्री के अंदर जितने भी नॉन गैजेटेड वैकेंसीज होती हैं, जितनी भी नॉन गैजेटेड रिक्रूटमेंट्स होती हैं, ठीक है, उन सबको कंडक्ट करने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक बॉडी बना रहे हैं अलग से, that is national recruitment agency, ठीक है। जितनी भी नॉन गैजेटेड वैकेंसीज होती हैं, जैसे एसएससी हो गया या फिर आईबीपीएस हो गया, ठीक है, तो इन सारी वैकेंसीज को कंडक्ट करने के लिए हम एक बॉडी बनाएंगे, that is national recruitment agency. तो अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने, कैबिनेट ने उसको अप्रूवल दे दिया है नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी को कि नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी यहां पर एक कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट कंडक्ट करवाएगी। उस कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट के बिहाफ पे यहां पर गवर्नमेंट जॉब्स का प्राइमरी प्रोसेस स्टार्ट होगा। यानी कि बेसिकली अगर हम आज हम कोई एग्जाम देते हैं, जैसे कोई बैंकिंग का या एसएससी का, उसमें एक टीयर वन होता है या हम बोलते हैं प्रीलिम्स होता है, तो वो प्रीलिम्स और टीयर वन का जो क्राइटेरिया है ना वो एनआरए हैंडल करेगा, नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी हैंडल करेगी, ठीक है, ताकि स्टूडेंट्स को फॉर्म फिल ना करने पड़े, बार बार हर जगह पैसे खर्च ना करने पड़े। तो इसके जो स्कोर होंगे बेसिकली स्टूडेंट को एक स्कोर मिल जाएंगे, टेंथ प्लस टू और ग्रेजुएशन तीनों लेवल पे इसको कंडक्ट करवाया जाएगा और स्कोर मिलेगा जो तीन साल के वैलिड होगा। तो एनआरए के स्कोर के बिहाफ पे अपने राज्य में नौकरियां प्रदान करने वाला आ, पहला राज्य पहला राज्य है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, उन्होंने यह अनाउंसमेंट कर दिया है कि मध्य प्रदेश के अंदर जो स्टेट गवर्नमेंट्स की जॉब होंगी वो एनआरए के स्कोर के अकॉर्डिंगली दी जाएंगी। क्लियर हो गया? किसी को कोई डाउट? किसी को कोई भी डाउट? किसी को कोई भी डाउट? क्लियर? तो एनआरए के स्कोर के बिहाफ पे यहां पर क्या मिलेगा मध्य प्रदेश के अंदर? जॉब्स। मध्य प्रदेश के अंदर मध्य प्रदेश की सरकार ने इससे पहले, ठीक है, इससे पहले एक अनाउंसमेंट यह भी करा था क्या कि मध्य प्रदेश के अंदर जो भी गवर्नमेंट जॉब्स होंगी वो सिर्फ उन्हीं को प्रोवाइड की जाएंगी जिनके पास मध्य प्रदेश का डोमिसाइल है, यानी कि सिर्फ मध्य प्रदेश के नागरिकों को ही मिलेगा मध्य प्रदेश की सरकार के अंदर नौकरी। ठीक है, मध्य प्रदेश की सरकार के अंदर जो गवर्नमेंट जॉब है वो सिर्फ मध्य प्रदेश के डोमिसाइल वाले पर्सन्स को ही प्रोवाइड की जाएगी। That is announced by Madhya Pradesh government, Shivraj Singh Chouhan मुख्यमंत्री यहाँ के। चलिए अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे, वर्ल्ड मॉस्किटो डे कब होता है? चलिए बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये, मच्छर, ठीक है, मॉस्किटोज अब दिखने में छोटा सा होता है, मॉस्किटो सबने देखा होगा, दिखने में छोटा सा होता है, बट you know दुनिया की सबसे खतरनाक प्रजातियों में काउंट होता है ये, ठीक है, the world's deadliest deadliest species count होती है ये मॉस्किटो, ठीक है। ये जो मच्छर होता है इसको दुनिया की डेडलीस्ट प्रजातियों में काउंट किया जाता है, मतलब ये इंसान की जान ले सकता है। आपने देखा होगा dengue, malaria, chikungunya, Zika virus, ऐसी बहुत सारी बीमारियां फैलाता है ये मच्छर, ठीक है, very harm our human body. But कुछ और भी फैक्ट हैं आपको मैं बताता हूं आज मॉस्किटोज के बारे में, ठीक है। सबसे पहले तो दो मॉस्किटोज को लेके पॉइंट मैं ये बताना चाहूंगा कि जो डेंगू डेंगू और मलेरिया होता है, ठीक है, डेंगू और मलेरिया होता है वो कौन से मच्छर के काटने की वजह से होता है, ठीक है, कौन से मच्छर के काटने की वजह से होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो मलेरिया होता है, जो मलेरिया हमारे पास होता है, ये एक फीमेल मच्छर के काटने की वजह से होता है। इस फीमेल मच्छर का नाम क्या है? एनोफिलिस। इस फीमेल एनोफिलिस के काटने की वजह से क्या होता है? मलेरिया। नहीं पता है तो नोट कर लीजिए, that is very important, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये कि इस फीमेल एनोफिलिस के काटने की वजह से क्या होता है? मलेरिया होता है, ठीक है। अब डेंगू की बात करते हैं। डेंगू जो होता है, डेंगू जो होता है वो होता है एडिस इजिप्टी की काटने की वजह से।
तो ये मच्छर होते हैं जिनके काटने की वजह से हमें डेंगू और मलेरिया होता है, ठीक है। ये मच्छरों के नाम आपको पता होना चाहिए, ठीक है। Female, uh, female anopheles that is for malaria and for dengue that is, uh, Aedes aegypti, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरा फैक्ट, जितने भी बेसिकली इंसान को हमें जब मच्छर काटता है तो हमें लगता है कि मच्छर, अ, मच्छर ने काटा है, बट अब दूसरा फैक्ट, इंटरेस्टिंग फैक्ट ये सुनना, मेल मच्छर कभी नहीं काटता, मेल मच्छर ह्यूमन बींग्स को कभी नहीं काटता। फीमेल मच्छर जो होती हैं, ठीक है, फीमेल मॉस्किटोज जो होती हैं, उनको अपने एग को प्रोड्यूस करने के लिए प्रोटीन की जरूरत होती है, तो इसलिए वो प्रोटीन के लिए ह्यूमन बीट, अ, ह्यूमन बींग्स को काटती है। बट सारी मच्छर की प्रजातियां काटती नहीं है। There are thousand species of mosquitoes in the world. There are approximately 3000 mo-, uh, female spe-, uh, 3000 species, ठीक है, of mosquitoes in the world. सारे के सारे नहीं काटते। कुछ मॉस्किटोज होते हैं जो मेल मॉस्किटोज होते हैं, ये फ्लावर्स पे जाते हैं, या कुछ मॉस्किटोज ऐसे होते हैं जो एनिमल्स को, जैसे फ्रॉग्स हो गया, इन सबको खाते हैं, ठीक है, बट ह्यूमन बीइंग के ब्लड्स को नहीं खाते। क्लियर हुआ? कोई डाउट? ठीक है, कोई डाउट? कोई डाउट? साइड हट जाओ, ये लीजिए, नोट कर लीजिए, female uh, female anopheles and dengue के लिए Aedes aegypti. Clear? Any doubt? तो अगर कोई भी डाउट है तो बता दीजिए, नहीं तो हम आगे बढ़ते हैं। मॉस्किटो 20 अगस्त, क्वेश्चन का आंसर बताना रह गया था, ट्वेंटियथ ऑफ अगस्त, आप लोगों ने बिल्कुल सही आंसर किया था। 20 अगस्त को होता है, 20 अगस्त को होता है वर्ल्ड मॉस्किटो डे, ट्वेंटियथ, अ, 20 अगस्त। अ, नसीमा जी, बेसिकली मॉस्किटोज तो बहुत है, मैंने जैसे बताया कि there are 3000 species, but these two are important, malaria और डेंगू वाला, ठीक है। क्यों? बाकी जो चिकनगुनिया और जीका वायरस होता है वो भी इसी मच्छर की वजह से होता है, वो भी इसी मच्छर की वजह से होता है, ठीक है, डेंगू वाले मच्छर की वजह से। बट उनको लेके एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आता है, तो इसलिए मैंने उसके बारे में बात नहीं की। मलेरिया और डेंगू वाला मच्छर आपको पता होना चाहिए, सबसे ज्यादा मलेरिया वाला इंपॉर्टेंट है because बहुत ही घातक बीमारी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये रहा अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। भारत के अंदर सद्भावना दिवस, सद्भावना दिवस इनमें से किस लीडर की बर्थ एनिवर्सरी के चलते हुए ऑर्गेनाइज किया जाता है? इनमें से किस लीडर की बर्थ एनिवर्सरी के चलते हुए भारत में सद्भावना दिवस ऑर्गेनाइज किया जाता है? जल्दी से बताइए। सद्भावना दिवस, सद्भावना दिवस, तो सद्भावना दिवस यहाँ पे किसकी बर्थ एनिवर्सरी के चलते हुए ऑर्गेनाइज किया जाता है? भारत के छठे प्रधानमंत्री, भारत के sixth prime minister Shri Rajiv Gandhi ji की बर्थ एनिवर्सरी के चलते हुए यहाँ पर 20 अगस्त को ऑर्गेनाइज किया जाता है सद्भावना दिवस। 20 अगस्त को, ट्वेंटियथ ऑफ अगस्त को हम ऑर्गेनाइज करते हैं सद्भावना दिवस। ये बर्थ एनिवर्सरी होती है भारत के sixth prime minister Shri Rajiv Gandhi ji की। राजीव गांधी जी नाइनटीन फोर्टी, अ, सॉरी, 1984 से लेके 1989 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे, सिक्स प्राइम मिनिस्टर थे ये। एंड सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट, राजीव गांधी जी अपनी 40 साल की उम्र में प्रधानमंत्री बन गए थे। ये सिर्फ 40 साल के थे, इनकी उम्र सिर्फ 40 साल की थी जब ये प्रधानमंत्री बने। तो इनका रिकॉर्ड है भारत के यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर का, the youngest prime minister of India. Bharat के यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर रहे श्री राजीव गांधी, यंगेस्ट। ठीक है, तो ये आपको क्लियर होना चाहिए, सबसे यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, सबसे यंगेस्ट। चलिए एक क्वेश्चन यहां पे ये दे रहा हूं, सबसे यंगेस्ट तो ये रहे राजीव गांधी जी, सबसे यंगेस्ट, सबसे oldest prime minister of India, जल्दी बताओ, ठीक है, चैट बॉक्स में जल्दी से आंसर करो, the oldest prime minister of India, मतलब भारत का प्रधानमंत्री जो सबसे बूढ़ी एज में बना, सबसे ओल्ड एज में बना। हर्ष शर्मा जी अटल जी नहीं है, वाजपेयी साहब नहीं है, मोरारजी देसाई। इसी क्वेश्चन में, अ, सेकंड ऑप्शन पे दिया हुआ है Morarji Desai. Morarji Desai when he became the prime minister he is of 80-81, ठीक है, 80-81 साल के थे जब मोरारजी देसाई जी देश के प्रधानमंत्री बने, पांचवें प्रधानमंत्री थे, पांचवें, ठीक है, the the fifth prime minister of India Morarji Desai, and as well as first non Congress prime minister थे मोरारजी देसाई, ठीक है, मोरारजी देसाई। अटल बिहारी वाजपेयी साहब नहीं है, मोरारजी देसाई है, मोरारजी देसाई जनता पार्टी के, जनता पार्टी से प्रधानमंत्री बने थे और भारत के पहले नॉन कांग्रेस प्राइम मिनिस्टर थे और ओवरऑल देश के पांचवें प्रधानमंत्री थे, ठीक है, मोरारजी देसाई, मोरारजी देसाई। चलिए अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे।
एक बुक रिलीज हुई है अभी, ठीक है, बायोग्राफी है भारत के एक बहुत ही फेमस खिलाड़ी and we can say the youngest captain Vishesh Bhriguvanshi, Vishesh Bhriguvanshi, Vishesh code to win, ठीक है, इस किताब का नाम है विशेष कोड टू विन। इसको लिखा है निरुपमा यादव जी ने, निरुपमा यादव जी ने। तो आपको बताना है जो विशेष भृगुवंशी है ये किस खेल से संबंधित है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्यों इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि अभी सरकार ने National Sports Awards अनाउंस किए, Rajiv Gandhi Khel Ratna award, Arjun award, Dhyanchand award, Dronacharya award and राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार, मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी, ठीक है, टेंजिंग नॉर्गे अवार्ड, ये सब क्या स्पोर्ट्स अवार्ड है जो कि 29 अगस्त को दिए जाते हैं हर साल, मतलब कल दिए जाएंगे, ठीक है, राष्ट्रपति के द्वारा। बट इनको अनाउंस एक हफ्ता पहले कर दिया गया था। तो ये जो अवार्ड आए हैं, इन अवार्ड में ये जो विशेष भृगुवंशी हैं इनको भी अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया है, इनको भी अर्जुन अवार्ड मिला है। और ये जो किताब यहां पे लिखी है विशेष कोड टू विन, ये किताब कल रिलीज होने वाली है, अभी रिलीज नहीं हुई है। ये किताब नेशनल स्पोर्ट्स डे के ओकेजन पे रिलीज होने वाली है। एंड इस किताब के राइटर कौन है? निरुपमा यादव, निरुपमा यादव जी। तो यहां पे आपको बताना है इस, ये कौन से खिलाड़ी है, मतलब ये कौन सी स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। तो that is basketball. Indian basketball team के यंगेस्ट कप्तान है ये, ठीक है, the youngest captain, the youngest captain of Indian basketball team Vishesh Bhriguvanshi, Vishesh Bhriguvanshi. तो इनकी बायोग्राफी है विशेष कोड टू विन, जिसको लिखा है निरुपमा यादव जी ने, और इनको मिला है अर्जुन अवार्ड। देखिए ये जो खिलाड़ी जिनको अवार्ड मिलते हैं इनको लेके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। अपनी अगली क्लास में पहले बता देता हूं, ठीक है, हमारी जो नेक्स्ट क्लास रहने वाली है that is on Monday. Monday वाली क्लास में आपके पास जो टॉपिक रहेगा that is questions on the national sports awards 2020, ठीक है, इसको नोट कर लो। आपकी अगली क्लास में आपके लिए जो क्वेश्चंस आने वाले हैं that is related to the national sports awards 2020, तो प्रिपेयर होके आना। इस क्लास के नीचे डिस्क्रिप्शन में मतलब लिंक दिया हुआ है नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड का, आप वहां पे क्लिक करके रीड कर सकते हो अगर आपने अभी तक नहीं पढ़े हैं तो। डिस्क्रिप्शन में लिंक ऑलरेडी दिया हुआ है नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड, ठीक है, आप वहां से पढ़ सकते हो किस खिलाड़ी को कौन, कौन सा खिलाड़ी को कौन सा अवार्ड मिला और वो किस खेल से संबंधित है, ये आपको पता होना चाहिए, किस खेल से संबंधित है, that is very important, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो अगली क्लास मैंने पहले भी बता, पहले ही बता दी है किस चीज से रिलेटेड है, नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड से रिलेटेड है हमारी अगली क्लास। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर था बास्केटबॉल। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे, मोहम्मद इरफान अली, मोहम्मद इरफान अली ये इनमें से किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं?
ये इनमें से किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? मोहम्मद इरफान अली, मोहम्मद इरफान अली ये इनमें से किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? मोहम्मद इरफान अली। जल्दी से जल्दी, टाइम नहीं लेना बच्चों। मोहम्मद इरफान अली। चलिए आंसर आ रहे हैं, वेरी गुड वेरी गुड। कौन सा देश है बच्चों? गुआना। तो गुआना के नए राष्ट्रपति बने हैं कौन? Mohammad Irfaan Ali. But one more question here, इसी गुआना देश के नए प्रधानमंत्री भी नियुक्त किए गए हैं, नए प्रधानमंत्री। तो प्रधानमंत्री का नाम क्या है? Mark Phillips, Mark Phillips. Clear? And Guyana की जो कैपिटल है that is George Town, George Town, and currency चलती है डॉलर। ठीक है, George Town is the capital and the currency is dollar. तो ये भी आपको क्लियर होना चाहिए। देखिए करेंसी और कैपिटल आपको पता होना चाहिए, क्योंकि हमने जो पेपर देखे हैं कि एग्जाम के अंदर करेंसी और कैपिटल को लेके भी क्वेश्चन आता है, but there are more than 200 countries in the world. ठीक है, किस किस का याद करेंगे? सारे तो याद नहीं होते भाई, मुझे भी पता है, आपको भी पता है। तो हमें क्या करना है, जो कंट्रीज न्यूज में रहती हैं हमें सिर्फ उन्हीं कंट्रीज का कैपिटल और करेंसी पढ़ना है, बट उसका डेफिनेटली पढ़ना है, क्योंकि एग्जाम में जो करेंसी और capital, currency and capital is the part of static GK, तो एग्जाम में स्टैटिक जीके के जो भी क्वेश्चंस आते हैं वो कहीं ना कहीं करंट से ही रिलेटेड होते हैं। ठीक है, तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे, Union Public Service Commission, Union Public Service Commission UPSC जिसे हम बोलते हैं। ठीक है, तो यूपीएससी जो देश में आईएएस आईपीएस सिविल सर्विसेज का एग्जामिनेशन को कंडक्ट करवाती है, तो उसके नए चेयरमैन, ठीक है, यूपीएससी के नए चेयरमैन बताइए जल्दी से, यूपीएससी के नए चेयरमैन, यूपीएससी के नए चेयरमैन बच्चों जल्दी से बता दो, जल्दी से जल्दी से आंसर आ रहे हैं। कोई अरविंद सक्सेना बोल रहा है और कोई बोल रहा है प्रदीप कुमार, मतलब कंफ्यूजन हो रही है। ठीक है, मतलब दो ऑप्शन आप लोगों ने पिक किए हैं, दो तो आपने रिजेक्ट कर दिए, ठीक है, इतना तो देख लिया गया है, दो ऑप्शन आपने पिक किए, ठीक है। अब अरविंद सक्सेना या प्रदीप कुमार में से कौन है? तो बच्चों अरविंद सक्सेना पुराने थे, अभी जो नियुक्त हुए इनका नाम है प्रदीप कुमार जोशी, प्रदीप कुमार जोशी। अरविंद सक्सेना पुराने थे, तो अरविंद सक्सेना जी अब रिप्लेस कर दिए गए प्रदीप कुमार जोशी जी के द्वारा। क्लियर? तो आंसर जिन्होंने बोला Pradeep Kumar, Rohit Pal, Sania Ahmed, Rangesh, you are right, and Arvind Saxena ये पुराने थे, फॉर्मर। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत सरकार ने कोविड 19 की वैक्सीन के चलते हुए, कोविड 19 के वैक्सीन के वर्क को देखने के लिए, उसके एडमिनिस्ट्रेशन को देखने के लिए एक कमेटी बनाई है। उस कमेटी के अध्यक्ष कौन है? ठीक है, भारत सरकार ने एक एक्सपर्ट कमेटी बनाई है वैक्सीन एडमिनिस्ट्रेशन को लेके, ठीक है, कोरोना वायरस की वैक्सीन को लेके कमेटी बनाई गई, तो इस कमेटी के अध्यक्ष कौन है? बताइए जल्दी से, इस कमेटी के अध्यक्ष कौन है? देखिए, national expert committee on vaccine administration for to, uh, for COVID nineteen, यानी कि एक एक्सपर्ट कमेटी बनाई गई कोविड नाइनटीन के वैक्सीन के वर्क को देखने के लिए, और इस कमेटी के हेड कौन है ये आपको बताना है, ठीक है। तो the right answer of this question is V K Paul, Vinod Kumar Paul, ठीक है। ये एम्स के फॉर्मर चेयरमैन रह चुके हैं Vinod Kumar Paul ji. He is a full time member of NITI Aayog, ये नीति आयोग के फुल टाइम मेंबर हैं। और जिन बच्चों ने सौम्या स्वामीनाथन आंसर किया, Soumya Swaminathan, Soumya Swaminathan World Health Organization में डेप्यूटी डायरेक्टर जनरल और चीफ साइंटिस्ट हैं, ठीक है। सौम्या स्वामीनाथन ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन में डेप्यूटी डायरेक्टर जनरल और चीफ साइंटिस्ट हैं। सौम्या स्वामीनाथन भारतीय हैं। Basically she is the daughter of M S Swaminathan. ये एम एस स्वामीनाथन जी की बेटी है। एम एस स्वामीनाथन आपको पता होगा, the father of green revolution in India, ये उनकी बेटी है सौम्या स्वामीनाथन जी। तो ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन में है। एंड वी के पॉल इस कमेटी के हेड हैं, विनोद कुमार पॉल पूरा नाम है इनका, और ये नीति आयोग के फुल टाइम मेंबर है, एम्स के फॉर्मर चेयरमैन रह चुके हैं। क्लियर? अब किसी को कोई डाउट है इससे तो पूछ सकता है भाई, किसी को कोई भी डाउट, किसी को कोई भी डाउट, एनी डाउट?
All okay, all are very intelligent, किसी को कोई डाउट नहीं है, सबके सब बहुत ही होशियार। चलिए अगला question, very important again, world elephant day. World elephant day कब होता है? वर्ल्ड एलिफेंट डे आज के लग रहे हैं, सब में जोश जागा हुआ है आज। कैसा है जोश, हाई के लो? हो जाए एक बार फिर से, how is the जोश? हाय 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 सर। चलिए हाई ही चाहिए, जोश कभी कम नहीं होने देना। तो वर्ल्ड एलिफेंट डे कब होता है? 12 अगस्त को। 12 अगस्त को होता है वर्ल्ड एलिफेंट डे। भारत में प्रोजेक्ट एलिफेंट भी चल रहा है, ठीक है। तो वर्ल्ड एलिफेंट डे कब होता है? 12 अगस्त को होता है। और 12 अगस्त को एक और दिन भी होता है, international youth day. International youth day भी होता है 12 अगस्त को ही। क्लियर हुआ? 12 अगस्त को ही। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, Gwalior Chambal expressway, ठीक है। देखिए मध्य प्रदेश ग्वालियर से लेके चंबल तक एक एक्सप्रेसवे, एक हाईवे बनाया जा रहा है, ठीक है। तो उसका नाम बदल के रख दिया गया अब, तो क्या नाम बदल के रखा गया है बताइए जल्दी से। इनमें से किस शख्सियत के नाम पे उसका नाम रख दिया गया है? क्या दीनदयाल उपाध्याय जी हैं, अटल बिहारी वाजपेयी साहब, एपीजे अब्दुल कलाम, राजीव गांधी? तो आंसर्स आ रहे हैं। देखिए अभी अभी ना इनमें से एक शख्स, इनमें से एक शख्सियत की डेथ एनिवर्सरी गई है, डेथ एनिवर्सरी, ठीक है, डेथ एनिवर्सरी। तो that is Atal Bihari Vajpayee साहब। अटल बिहारी वाजपेयी साहब की डेथ एनिवर्सरी अभी गई है, तो उसी डेथ एनिवर्सरी पे चलते हुए मध्य प्रदेश की सरकार ने, मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान जी, उन्होंने ये अनाउंसमेंट कर दिया कि ग्वालियर चंबल एक्सप्रेसवे का नाम रखा जाएगा अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम के ऊपर, अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम के ऊपर। ये जो अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम के ऊपर बनाया जा रहा है ग्वालियर चंबल एक्सप्रेसवे है, इसकी जो लंबाई है वो है 404 किलोमीटर, पता होना चाहिए 404 किलोमीटर। और इसको बनाने के लिए जो खर्चा आ रहा है वो है 8,250 करोड़, 8,250 करोड़ रुपए, ठीक है।
राजीव गांधी जी की बर्थ एनिवर्सरी गई है, 20 अगस्त को होती है। मैंने डेथ एनिवर्सरी की बात की है बच्चों, डेथ एनिवर्सरी की बात की है, ठीक है। अटल बिहारी वाजपेयी जी की डेथ एनिवर्सरी, मैंने बर्थ एनिवर्सरी नहीं बोला, डेथ एनिवर्सरी बोला। तो that is Atal Bihari Vajpayee. तो 404 किलोमीटर का यहां पे ग्वालियर चंबल एक्सप्रेसवे बनाया जा रहा है, जिसको बनाने के लिए टोटल खर्चा है 8,250 करोड़ रुपए। मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान जी, उन्होंने इसके साथ साथ एक अनाउंसमेंट और भी कर दिया। उनका अनाउंसमेंट क्या है कि अटल जी का, अटल बिहारी वाजपेयी जी का एक बहुत बड़ा स्टैचू, यानी कि एक ग्रैंड स्टैचू बनाया जाएगा। कहां बनाया जाएगा? भोपाल में, मध्य प्रदेश भोपाल में। वाजपेयी साहब का एक बहुत बड़ा स्टैचू यहां पे हम बनाने वाले हैं भोपाल के अंदर। मैं आपकी जानकारी के लिए आपको बता दूं कि वाजपेयी साहब का एक स्टैचू पिछले साल, पिछले वर्ष 2019 में भी इनॉग्रेट किया गया था, वो बनाया गया है लखनऊ के अंदर, बनाया गया के अंदर, क्लियर। वो लखनऊ के अंदर बनाया गया। क्या एक स्टैचू बनाया गया, ग्रैंड स्टैचू का बनाया जाएगा भोपाल के अंदर। क्लियर हो गया? अब डाउट बच्चों, कोई भी डाउट? चलिए एक यहाँ पे और दे, ठीक है। वाजपेयी साहब के नाम के ऊपर एक शहर का नाम भी रखा गया था और वो शहर एक राज्य की कैपिटल है, ठीक है, अटल नगर, अटल नगर। तो आपके लिए क्वेश्चन है, अटल नगर किस राज्य की कैपिटल है? अटल नगर किस राज्य की कैपिटल है? बताइए जल्दी से, अटल नगर किस राज्य की कैपिटल है? हरीश पांडे जी बोल रहे हैं सर नोटिफिकेशन नहीं मिलता। हरीश पांडे जी नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लो यार, व्हाट्सएप ग्रुप में लिंक चला जाता है, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबा दो, वहां से आपको नोटिफिकेशन आ जाया करेगा। तो यहां पे क्वेश्चन क्या पूछा मैंने, मैंने क्वेश्चन पूछा है अटल नगर किस देश, किस राज्य की कैपिटल है? अटल नगर राजधानी। तो जी हां, ये राजधानी है छत्तीसगढ़ की, छत्तीसगढ़ की। देखिए छत्तीसगढ़ की कैपिटल बेसिकली रायपुर, बट क्या हुआ आज से 3-4 साल पहले हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी छत्तीसगढ़ गए थे, ठीक है। छत्तीसगढ़ में जाके तब मोदी जी ने क्या किया, छत्तीसगढ़ की एक नई कैपिटल डिक्लेयर कर दी, नया छत्तीसगढ़। जैसे दिल्ली था दिल्ली बना, ठीक है, चंडीगढ़ था न्यू चंडीगढ़ बना, वैसे ही रायपुर 15-20 मीटर के डिस्टेंस पे एक दूसरा शहर नया रायपुर, नया रायपुर। तो वो नया रायपुर जब वाजपेयी साहब का देहांत हुआ तो छत्तीसगढ़ की सरकार ने अपनी अपकमिंग कैपिटल नया रायपुर का नाम बदल के रख दिया अटल नगर, अटल नगर। तो अटल नगर छत्तीसगढ़ की राजधानी, अटल नगर।
कंवरपाल स्वैग जी नया रायपुर, ठीक है, Raipur, Raipur is a different city, Naya Raipur is a different city, Naya Raipur का नाम बदल के रखा गया है अटल नगर। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन, मेघालय के गवर्नर, मेघालय के गवर्नर किसे नियुक्त किया गया है? कौन बना है इनमें से मेघालय का गवर्नर? बता दो जल्दी से, इनमें से मेघालय का गवर्नर कौन बना है? मेघालय का गवर्नर। तो आंसर आ रहे हैं सब लोगों के मेघालय के गवर्नर के रूप में। देखिए जम्मू एंड कश्मीर, गोवा जैसी, जम्मू एंड कश्मीर और गोवा जैसे राज्यों के गवर्नर रह चुके श्री सत्यपाल मलिक जी को, ठीक है, सत्यपाल मलिक जी पहले जम्मू एंड कश्मीर जब राज्य था, ठीक है, जब जम्मू एंड कश्मीर राज्य था तो उस गवर्नर के हैं, तो गोवा के गवर्नर के पद में के रूप में काम कर रहे सत्यपाल मलिक जी को गोवा के पद से हटाकर नियुक्त कर दिया गया मेघालय का गवर्नर। मेघालय का गवर्नर क्यों? मेघालय के जो गवर्नर थे श्री तथागत रॉय जी, तथागत रॉय जी अब रिटायर हो गए हैं, तो तथागत रॉय जी के प्लेस पे सत्यपाल मलिक जी को नियुक्त कर दिया मेघालय का नया गवर्नर। अब यहां पे एक और बात करें तो अब गोवा के पद से इनको ट्रांसफर कर दिया गया, तो गोवा का नया गवर्नर कौन बना? तो महाराष्ट्र के जो गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी जी, महाराष्ट्र के जो गवर्नर थे भगत सिंह कोश्यारी जी, तो भगत सिंह कोश्यारी जी को महाराष्ट्र के साथ साथ गोवा का एडिशनल चार्ज दे दिया गया, यानी कि ये महाराष्ट्र के गवर्नर तो रहेंगे ही रहेंगे, ये गोवा के गवर्नर भी बन गए, ठीक है, महाराष्ट्र के गवर्नर तो ये रहेंगे ही रहेंगे, ये गोवा के गवर्नर भी बन गए भगत सिंह कोश्यारी। क्लियर हो गया बच्चों? चलिए आगे बढ़ते हैं। World hepatitis day, world hepatitis day बताइए जल्दी से, हेपाटाइटिस कब कब होता है? हेपाटाइटिस डे कब होता है बताइए जल्दी से। हेपाटाइटिस बेसिकली हेपाटाइटिस के बारे में आपने सुना होगा। देखिए हेपाटाइटिस लीवर में होने वाली एक इन्फेक्शन को कहते हैं, आपने सुना होगा। There are very some common types of hepatitis, hepatitis B, hepatitis C, जिसे हम uh, बोलते हैं आसान सी भाषा में, देसी भाषा में पीलिया बोला जाता है जिसे, ठीक है, देसी भाषा में जिसे हम पीलिया बोलते हैं, हिंदी भाषा में जिसे हम पीलिया बोलते हैं, अंग्रेजी में इसको हेपाटाइटिस बोलते हैं। तो वर्ल्ड हेपाटाइटिस डे पूरी विश्व भर में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है। कब होता है ये? कब होता है ये?
तो वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे कब होता है बच्चों? वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे होता है कब? अभी तक एक ही सही उत्तर, अहमद, 28 जुलाई। 28 जुलाई को होता है बच्चों world hepatitis day. World hepatitis day कब? ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई। 28 जुलाई को इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा हेपेटाइटिस बी के लिए लोगों को अवेयर, हेपेटाइटिस के लिए लोगों को अवेयर करने के लिए। There are some common types hepatitis B, C, तो ये दो बहुत कॉमन है, तो इनके लिए लोगों को अवेयर करने के लिए ये दिन ऑर्गेनाइज किया जाता है। लीवर में होने वाली इन्फेक्शन है, दुनिया में लाखों लोग मरते हैं हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी के कारण। और यहाँ पे जो मैं बताना चाहूँ वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे 2020 का थीम, ठीक है, वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे 2020 में ऑर्गेनाइज किया गया 28 जुलाई 2020 को। इस बार इसका थीम क्या रहा? इस बार इसका थीम था, ध्यान से सुनिएगा, finding the missing millions, finding the missing millions, finding the missing millions, ठीक है। कवर पैल स्वैग जी, बेसिकली ये जो हेपेटाइटिस बी है ये ब्लड ट्रांसफ्यूजन से होता है, ठीक है, ब्लड ट्रांसमिशन से ही ये इफेक्ट होता है, अदरवाइज इसका बॉडी में होने का और कोई कारण नहीं है, ठीक है, ये अपने आप नहीं होता है, ये ब्लड ट्रांसमिशन की वजह से ही बॉडी में आता है हेपेटाइटिस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कृष्णापट्टनम पोर्ट ये किस राज्य में स्थित है? स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है एक, न्यूज में क्यों आया? क्योंकि एक कंपनी है अदानी पोर्ट्स, अदानी पोर्ट्स सबने सुना होगा इसके बारे में, अदानी पोर्ट्स बहुत बड़ी कंपनी है। तो अदानी पोर्ट्स ने अब कृष्णापट्टनम पोर्ट में स्टेक परचेज किया है, इसने कृष्णापट्टनम पोर्ट को खरीद लिया है। तो कृष्णापट्टनम पोर्ट कहां पे है, इनमें से किस राज्य के अंदर स्थित है? सिक्किम में है। पोर्ट को हिंदी में बोलते हैं बंदरगाह, बंदरगाह, ठीक है, जिसको कंफ्यूजन होता है वो याद रखे, पोर्ट को बोलते हैं बंदरगाह। तो कृष्णापट्टनम पोर्ट कंपनी ये कहां पे है? ये सिक्किम में है, पश्चिम बंगाल में है, कर्नाटक में है या फिर आंध्र प्रदेश में है? Krishnapatnam port, Krishnapatnam port, Adani port ने इसके अंदर मोर देन 75% स्टेक परचेज किया है। चलिए मनोज, सानिया, हरीश पांडे, चलिए बता दो यार जल्दी से। चलिए बच्चों, कृष्णापट्टनम पोर्ट है आंध्र प्रदेश के अंदर, आंध्र प्रदेश के अंदर, तो आंध्र प्रदेश में स्थित है कृष्णापट्टनम पोर्ट। तो आंध्र प्रदेश में स्थित इस कृष्णापट्टनम पोर्ट के अंदर Adani ports and socio economic limited company ने अभी स्टेक परचेज कर लिया है, ठीक है। That's why this is important, क्योंकि मैंने बताया जो न्यूज में रहता है उसी स्टैटिक जीके का क्वेश्चन भी वहीं से आता है।
चलिए अगला क्वेश्चन, इनमें से किस राज्य के अंदर होने वाले हैं फोर्थ खेलो इंडिया यूथ गेम्स? तो देखिए Khelo India youth games generally हर साल जनवरी में होते हैं, हर साल जनवरी में होते हैं। जनवरी 2020 में इनको ऑर्गेनाइज किया, जनवरी 2021 में नहीं किया जाएगा। क्यों नहीं किया जाएगा? जनवरी 2021 वाली ये जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स है इनको 2021 के मिडल के बाद किया जाएगा। बेसिकली, अ, 2021 में मिड में होने वाले हैं, जुलाई अगस्त में होगा Tokyo Olympics, Tokyo Olympics Japan के अंदर, ठीक है, जो कि 2020 में होने वाला था, जिसको 2021 में पोस्टपोन कर दिया गया। तो टोक्यो ओलंपिक के बाद ऑर्गेनाइज किया जाएगा 2021 में खेलो इंडिया यूथ गेम्स। 2020 के अंदर जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स हुई वो तीसरी थी, वो third Khelo India youth games थी। Third Khelo India youth games कहां हुई 2020 में? ये हुई असम के अंदर, ठीक है, ये असम के अंदर बेसिकली इसको यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया, ठीक है, असम गुवाहाटी के अंदर। But fourth Khelo India youth games की अगर मैं बात करूं तो fourth Khelo India youth games यहाँ पे ऑर्गेनाइज होने वाली है हरियाणा के अंदर। हरियाणा में कहा? पंचकुला के अंदर इसको ऑर्गेनाइज किया जाएगा 2021 में आफ्टर द टोक्यो ओलंपिक्स 2021। क्लियर? तो आई थिंक सबको समझ आ गया होगा। किसी को कोई doubt you can write in the chat box. तो अगर आपका कोई भी डाउट है आप पूछ सकते हो चैट बॉक्स के अंदर। हमारे क्वेश्चन समाप्त हो चुके हैं, ठीक है, आज के हमारे जो क्वेश्चंस थे वो खत्म हो चुके हैं। चलिए, किसी को कोई डाउट, किसी को अगर कोई भी डाउट है क्लास के अंदर तो डाउट पूछ सकते हो आप। एंड यार क्लास अगर अच्छी लगती है तो लाइक वाला बटन दबाना मत भूला करो, ठीक है, लाइक कमेंट, लाइक और कमेंट, ठीक है। और अगर नहीं अच्छी लगती तो डिसलाइक वाला बटन भी होता है यार, ठीक है, कुछ तो मतलब दबा दिया करो, आपकी मर्जी है। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को नहीं दबाया तो बेल आइकन दबा लो ताकि सारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो इट्स ऑल फॉर टुडे, मिलते हैं अगली क्लास में। तो thank you so much, have a nice day, stay safe, stay home, जय हिंद।